दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं एक बार फिर से biharstory media का dhandha paani vlog. रोहतास ज़िला में हूं मैं, उस जगह पे खड़ा हूं जहां पर बहुत सारी मंदिरें हैं, बहुत सारे ऐतिहासिक स्थल हैं। अभी हम लोग होते हुए आए थे इंद्रपुरी बराज से, जो कि विश्व का सबसे बड़ा चौथा बांध है। और ऐसे ही जगह पर एक यूनिक चीज़ आपको फिर दिखाने वाला हूँ। ये देख सकते हैं, ये एक तालाब है मछली का, जहाँ मछली पालन हो रहा है और ऊपर में है बकरी फार्म और आ, उसके उस साइड में MURGI PALAN भी शुरू किया गया है। और आ, जस्ट पीछे बड़ी आ, सुंदर छटा है पहाड़ियों की। ये तुतला भवानी माँ का मंदिर यहीं पे शायद है और यहीं पर एक किसान है जो पिछले आ, कई सालों से विदेशों का चक्कर काटते रहे। सर नमस्कार।
नमस्कार।
जी, आखिर आपकी आरज़ू पूरी हो गई।
हाँ, पूरी हो गई सर।
<laughs> इनका बहुत तमन्ना था कि इनके फार्म पर Sudhir sir आए, पवन सर आए। क्या सर?
हाँ, बहुत शौक था हमको, बहुत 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 सोच रहे थे कि पहुँचेंगे कि नहीं पहुँचेंगे, लेकिन सोनू भाई से हमको संपर्क हो गया।
हाँ, अच्छा, हाँ,
सब वैक्सीन उक्सीन मंगाए इनसे, और घास का बिया भी मंगाए, हाँ, नेपियर भी लगाए हैं।
अच्छा, नेपियर भी लगाए। जी,
तो अब अब आ गए, वो कल फ़ोन किए कि Sudhir sir के आने का है उधर, तब तो हमारा हम सोचे कि हमारा भाग्य चमक जाएगा।
हम्म, जी।
<laughs>
आज बारिश हो रही थी बहुत ज़्यादा, मौसम बहुत ख़राब है, लेकिन फिर भी इनकी एक्साइटनेस इतनी थी कि हुआ कि अब पत्थर बरसे पानी बरसे, इनके फार्म पे तो चलना ही चलना है।
हाँ, हमको बहुत शौक था कि हमारे फार्म पर आवे Sudhir sir, बहुत अरमान था।
जी जी। और देखिए Sudhir sir का भी भव्य स्वागत कर लूं। सर नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार पवन जी।
<laughs> सर, ऐसा यूनिक फार्म मुझे तो बड़ा पसंद आया कि यहाँ पे नीचे तालाब है और ऊपर में पूरी ये बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन है और यहाँ पे bakri palan और MURGI PALAN हो रहा है। लेकिन मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि क्या talab ke upar bakri palan और MURGI PALAN सही रहता है?
बिल्कुल सही रहता है, बशर्ते कि नॉलेज लेकर किया जाए।
अच्छा,
हाँ, MURGI PALAN और bakri palan यदि आप तालाब के ऊपर कर रहे हैं और मुर्गी का बीट और बकरी का लेड़ी यदि आपका तालाब में गिर रहा है तो उससे मछली को फायदा होता है।
हम्म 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 जी, अच्छा, आइए ना सर, देखते भी हैं।
फायदा क्या होता है,
जी,
जो बकरी का मैगनी होता है तो मैगनी के ऊपर जो चमकीला चमकते रहता है, जो भी स्वस्थ बकरी रहेगी उसके मैगनी में चमकीला चमक रहेगा, वो चमकीला चीज़ प्रोटीन का बना हुआ रहता है।
हम्म, अच्छा, हम्म हम्म
और जाहिर सी बात है, जब मछली प्रोटीन को खाएगी तो प्रोटीन का काम है मांस बढ़ाना और दुधारू पशु में, में दूध बढ़ाना।
हम्म, अच्छा,
तो ये तो मछली है मांस के लिए, तो इसका वजन तेज़ी से बढ़ जाता है।
हम्म हम्म
सेम चीज़ बकरी के, सॉरी, सेम चीज़ मुर्गी के बीट में भी यही चीज़ है।
हम्म हम्म
लेकिन इसमें काफ़ी सावधानी बरतना पड़ेगा।
हम्म।
यदि इसमें ज़्यादा मात्रा में मुर्गी का बीट गिर गया तो मुर्गी के बीट बीट में एसिड का मात्रा काफ़ी ज़्यादा रहता है।
हम्म हम्म।
तो एसिड का मात्रा काफ़ी ज़्यादा है तो हो सकता है आप डेली इसमें गिराते जा रहे हैं, गिराते जा रहे हैं और कुछ एक्स्ट्रा इसमें वर्क नहीं कर रहे हैं तो पानी का पीएच वैल्यू ख़राब हो जाएगा, यानी कि पानी का नेचर एसिडिक अम्लीय हो जाएगा, तो मछली पर बुरा असर आने लगेगा।
हम्म। हम्म।
इसलिए जो भी इस तरह से करेंगे हमेशा पानी का पीएच वैल्यू चेक करते रहना पड़ेगा।
हम्म।
हाँ, और जैसे ही आपको लगेगा कि पीएच वैल्यू बढ़ रहा है तो तुरंत इसमें से पानी निकालिए या फ्रेश पानी इसमें डालिए, यानी कि आपका पीएच इसमें मेंटेन बना रहे, तब आपको ज़्यादा विकास होगा।
हम्म। जी। जी। जी।
नहीं तो अधिकांश लोग बस डालना चाहिए, डाल रहे हैं डाल रहे हैं, पानी का पीएच वैल्यू बढ़ गया, पानी एसिडिक हो गया तो फिर आपको फ़ायदा नहीं होगा।
जी। हम्म। हम्म। जी जी।
इसलिए कोई भी काम जानकारी लेकर करना चाहिए। संजोग से इनके साथ में जो है वो मछली का कहीं से ट्रेनिंग लिए हुए, उनको इस चीज़ का नॉलेज है, जब बात हो रहा था, इसलिए वो सफल है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। अच्छा। जी। और देखिए कि इधर का पोर्शन पूरा ओपन स्पेस में है और वो जो किनारे की पोर्शन है ऊपर में बकरियां हैं और सारी मछलियां <laughs> सर वहीं पे अंदर ही में जमा हुई हैं, लाइन से यहाँ से लेके वहां तक पूरा मछली मछली नजर आ रहा है। तो कहीं उसी चक्कर में तो नहीं सर कि उनको फीड मिल रहा है?
बिल्कुल वो
देखिए पेशाब किया नीचे गिर गया ना, देखिए देख रहे ना, तीन महीना से इसमें चल रहा है, फार्म बकरी है, एक लेडी भी हमारे तालाब के अंदर कहीं दिखा दीजिए, सब खा जाता है।
जी। हाँ। जी जी। हाँ। सब खा जाती हैं। अच्छा। हाँ।
देख देखिए आप लोग के सामने है, इसमें सब है, रेहू, कटला, मिर्गल, नयन, रूपचंदा, गरई, सौर, सब है इसमें।
कौन कौन सा मछली रखे हुए सर? हाँ। हाँ। सब मिक्स। अच्छा, वाह क्या बात है।
<laughs> हाँ,
आइए आइए सर, अंदर आइए भाई।
अब अभी चालीस किलो गरई या सौर मोहनिया वो दुर्गावती डैम में से आता है, मोहनिया नहर में, वहाँ से ला करके डाले हैं इसमें।
वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया लगा जी। हाँ। हम्म। अच्छा, तो मछली पालन कब से शुरू किए, bakri palan कब से शुरू किए?
मछली पालन तो मछली पालन तो करीब छः साल से शुरू है और मुर्गी फार्म एक साल से शुरू है, एक साल से शुरू है।
हाँ। मुर्गी फार्म एक साल से शुरू है।
आ बकरी फार्म अभी तीन महीना से शुरू है।
अच्छा, तो जरा सा ऊपर जी। तीन महीना से शुरू है।
हाँ, अभी तैंतीस बकरी है मेरे पास।
कितना बकरी है अभी? तैतीस बकरी है।
हाँ
आ, काफी अंदर जो है आ, मैंने देखा काफी बड़ा लंबा चौड़ा सर आपका फार्म बनाए हैं।
हाँ, ये दिखा दीजिए, दिखा दीजिए।
अच्छा, यहाँ से सीढ़ी भी डाल दिए हैं। तो भाई दो सेक्शन है, एक सेक्शन यहाँ से जा सकती है और एक यहाँ पे सीढ़ी है।
हाँ, सीढ़ी यहाँ, हाँ, एक सेक्शन यहाँ से। हाँ,
चलिए आ जाइए, इसी रास्ते आ जाइए, जरा संभल के आइएगा। इस पे स्टेप्स अभी नहीं बने हैं सर, इस पे स्टेप्स नहीं बने हैं, चिकना है ये।
हाँ, हाँ, ये बकरी चढ़ने के लिए।
अच्छा, बकरी के लिए, हाँ ये भूल गया था मैं भाई, बकरियां कैसे चढ़ेंगी अगर सीढ़ी बना दें।
हाँ, चढ़ने के लिए आगे गेट गेट खुला हो जाता है।
जी जी, अरे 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 देखिएगा भाई।
अरे दाना दाना के लिए।
<laughs> जी जी जी, आइए भाई ऊपर आ जाइए। ऐसे ही किवाड़ी सर खुला ही रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अभी लाइट भी आ रही, थोड़ी अंधेरा है अंदर, तो आ, देख सकते हैं।
हाँ,
ये ये तो बहुत सर लंबा चौड़ा बना दिया है आपने।
एक सौ चालीस फीट लंबा है और तैतालीस फीट चौड़ा है।
अच्छा, अभी उधर बता रहे थे सर कि 2000 बच्चे भी डाले हुए हैं।
हाँ वो का है वो मुर्गी के बच्चे डबल एफ जी है।
कौन सा ब्रीड है? डबल एफ जी डाले हैं।
हाँ मांस के लिए पालन करते हैं।
अच्छा अच्छा, यहाँ बेचते हैं?
हाँ बेच देते हैं।
अच्छा, यहाँ पर डिमांड है क्या डबल एफ जी?
हाँ।
अरे वाह, क्या बात है। बोल रहे थे कि एक एक किलो का हो जाता है तो सब निकल जाता है।
हाँ एक किलो सवा किलो हो जाएगा निकाल देंगे सब।
जी। तो अभी ये जो बकरियां लाए हैं सर, कौन कौन ब्रीड लाए हैं? सब क्रॉस देसी ब्लैक बंगाल?
सब क्रॉस है देसी ब्लैक बंगाल। Sudhir sir बोलते हैं कि ब्लैक बंगाल अपने देसी से फार्म स्टार्ट करो, तो वही हम लकीर का फकीर बने थे।
हम्म। हाँ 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 हाँ।
हम लगे <laughs> दूसरा हम नहीं लाएंगे, ब्लैक के बंगाल हम पालेंगे।
अच्छा जी। और आपका तो यहाँ बगल में इतनी सारी पहाड़ी, चलिए आइए सर बाहर आ जाइए जी, क्योंकि बकरियां जो है तंग करेंगी तो हम लोग उचित रहेगा कि बाहर आके बात करेंगे।
हाँ बगल में पहाड़ है, बगल में पहाड़ है।
और आ, सबसे अच्छी चीज़ है कि इतनी सुंदर जगह पे है इनका आ, पूरा फार्म। ये देख सकते हैं यहाँ पे चारों बगल जो है लंबी लंबी पहाड़ियों के कतार हैं। और मौसम भी आज थोड़ा सा बहुत ही अच्छा सुहावना हो गया है। पानी अभी थोड़ी देर के लिए बारिश रुकी हुई है, तो यहीं पे हम लोग बात करते हैं। तो ये बताएं सर कि कैसे कैसे विदेश से आप यहाँ पे आए, फिर शुरू किए?
देखिए भैया, नौकरी नौकरी है।
हम्म।
दो साल सऊदी में रहे, मज़ा नहीं आया।
हम्म। हम्म।
सऊदी से भागे, घर आए, घर से फिर कतर गए, कतर आठ साल रहे।
हम्म।
जब तंग आ गए, हम बोले कि अब घर पे कुछ करना चाहिए, नौकरी कितना दिन करेंगे, शरीर का भी कोई लिमिट होता है नौकरी करने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो घर आए तो बनवा, आधा तो बनवा दिए थे हम, बाहर रहते रहते मोबाइल पर डायरेक्शन दे करके, यही लड़का है, और वहीं से डायरेक्शन लेते थे अपना मोबाइल से, कैसे ऐसे हाँ बनवा दिया।
हम्म। हम्म। अच्छा, वहीं से विदेश में बैठे बैठे बनवा दिया? हम्म।
तो ये मतलब ना, ये सब अपना दिमाग है, किसी से नॉलेज ना, किसी से बुद्धि ना, किसी से नक्शा ना, किसी से कुछ नहीं, सब अपना दिमाग।
हम्म। अच्छा।
मोबाइल से हम वीडियो कॉल करते थे वहाँ से, हम लेके दिखाओ कैसे कैसे क्या करना है, तो सब लड़का बताता था, हम लेके ऐसे ऐसे करना है, ऐसे ऐसे करना है, बनवा दिया।
हम्म। हम्म।
तो हम बोले कि अब नौकरी अब ख़त्म करो, बनवा करके मुर्गी फार्म एक साल चलाए।
हम्म।
तो ऐसे सोए हुए थे, मोबाइल आप लोग का वीडियो देख रहे थे, तो हम सोचे कि काहे नहीं हमारे बगल में पहाड़ है, हम भी मौका का फ़ायदा उठा रहे हैं।
हम्म।
<laughs> पहाड़ है वो बगल में। अब मुर्गी जब फार्म करते हैं तो अगर चार हज़ार हम मुर्गी डाल देते हैं, दो हज़ार एने दो हज़ार ओने, तो चार पाँच लाख रुपया रख लीजिए, तब जा कर के आपका फार्म लौट चलेगा चालीस दिन का।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
अब हर बार पूंजी, तो समय तो बरोबर सबका नहीं रहता है, आज हमारे पास पैसा है कल नहीं रहेगा, तो क्या करेंगे।
हम्म। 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 नहीं रहेगा। हम्म।
तो हम ली आप लोग का वीडियो देख रहे थे, तो एक दिन हमारे रात में दिमाग में दौड़ा, हम बोले कि बगल में पहाड़ है, एक बार जो पूंजी लगा दो, बढ़िया से मेंटेनेंस रखो, ये चलता रहेगा, अंडा बच्चा ही अंडा बच्चा ही अंडा बच्चा <laughs> चलता रहेगा, उसी बार बार पूंजी नहीं लगाने की जरूरत है।
हम्म। हम्म। सही बात। हाँ जी।
हाँ तो हम बोले कि बगल में पहाड़ है, कितना दूरी पर पहाड़ है देख लीजिए, देख रहे हैं ना पहाड़, देख रहे हैं ना।
हम्म। एकदम बिल्कुल यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पे है। हाँ जी जी।
आ दिन भर रहेगा, छोड़ करके रोड पर बैठे रहिए, नीचे रोड है, कच्ची रोड है, रोड पर बैठे रहिए, या दो बजेगा आप बकरी को प्लास्टिक ले जाते हैं, चाहे लड़का लोग यहाँ रहता है तो कभी खाना भी पहुँचा दिया।
हाँ। हाँ।
अब हम अपने से घुमाते हैं, इसलिए घुमाते हैं। अभी हमारे पास बकरी कम है, तैंतीस है।
हम्म।
अगर हम आदमी रख लेते हैं तो आदमी भर तो है ही है।
बकरी पालने में तो कोई खर्चा ही नहीं है, बाहर से खाएंगी और खा के जो निकालेंगी वो मछलियां खाएंगी।
हाँ।
मतलब क्या दिमाग लगाया है भाई।
मछलियाँ खाएंगे,
हाँ?
मछलियाँ खाएंगे। घास लगा दिए हैं, हम किसान हैं, अब गेहूं दबा के भूसा रख देंगे, स्टॉक कर देंगे, सालों भर खाएगा, जंगल में चरेगा।
हाँ। हम्म।
आ इसी ये हाँ खेत है, देख लीजिए, खेत यहाँ से वहाँ तक है, देर तक लीजिए।
यहाँ खेत भी है आपका? अच्छा, मतलब खेती भी आपकी अच्छी खासी है यहाँ पे।
हाँ देख लीजिए, यहाँ से वहाँ तक।
अच्छा, तो ये वाला जो इलाका है सर, ये तुतला भवानी का जो मंदिर है आसपास में ही है ना?
हाँ हाँ, तुतला भवानी का देखिए वहाँ दिखाई दे रहा है, दोनों पहाड़ ज्वाइंट जहाँ किया है ना, उसी के खोचा में है।
हाँ, वो हल्का हल्का दिखाई दे रहा है।
हाँ, उसी के खोचा में तुतला भवानी है, प्रसिद्ध जगह है तुतला भवानी।
अच्छा, प्रकृति के गोद में बैठे हुए हैं, इतना सुंदर बिजनेस लेकर के, मतलब integrated farming का मॉडल जो है ना भाई, इसी को असल चीज बोलते हैं कि एक दूसरे से इन्होंने कितना अच्छे से कनेक्ट कर दिया।
हाँ,
बहुत शानदार लगा सर, बहुत शानदार लगा आपका। हाँ जी, बोलना चाह रहे थे कुछ?
बकरी में सर हमको बहुत लंबा प्लानिंग है और हमको शौक था कि Sudhir sir एक बार उनके देख रेख में हमको फार्म चलाना है।
हम्म। जी।
हम तो अपने से कर लिए हैं।
हम्म।
बचपना में दो चार बकरी पांच पर बकरी पढ़ते थे, उस टाइम चराते उराते थे तो थोड़ा नॉलेज था हम, लेकिन नसीब ठीक रहेगा तो फार्म पर तो आइए जाएंगे कभी।
जी। जी।
तो नसीब लड़ गया, <laughs> नसीब लड़ गया, Sudhir sir आ गए हमारे फार्म।
आ, जी। Sudhir sir तो आए हैं आपके पास, आप बहुत बड़े फैन हैं, आप बहुत बड़े उनके भक्त हैं, लेकिन मुझे लगता है कि व्यवसाय अपने जगह है और जिस तरह से आपके लड़के ने यहाँ मछली पालन में ट्रेनिंग लिया है और बखूबी बहुत अच्छी अच्छी शानदार मछलियाँ दिख रही हैं यहाँ पे, हमको लगता है कि मछली उत्पादन भी आप बहुत बड़े पैमाने पे कर रहे हैं, इतने ही बड़े तालाब में।
हाँ। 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 हाँ, वो तालाब में दस कट्ठा के बाईस कट्ठा पूरा हमारा एरिया है, तो दो भाग में तालाब है।
जी। हम्म।
एक तालाब में सत्तर क्विंटल मछली निकाला था, इसमें से सत्तर क्विंटल।
जी, आइए आइए। जी। अच्छा, सत्तर क्विंटल इसमें से निकला है।
तो बोल इसमें से बचवा मछली जिसको जासर बोलते हैं, हाँ जासर पालन करते हैं, इसमें सत्तर क्विंटल मछली निकाला था इसी में से खाली।
अच्छा अच्छा, जासर भी पालन करते हैं? हाँ। हम्म, अच्छा, ये वाला सेक्शन में केवल आप जासर डालते हैं।
तो जब सत्तर क्विंटल मछली निकला, हाँ, तो सत्तर क्विंटल जब मछली निकला तो अनुमंडल और ब्लॉक में मत्स्य विभाग में हलचल मच गया।
हम्म। भूकंप आ गया पूरा।
<laughs> भूकंप आ गया, बाप रे बाप।
कितने कितने एरिया में आपने सत्तर क्विंटल निकाल दिया?
दस कट्ठा।
छह महीने में सत्तर क्विंटल ना, छह महीने में तैयार हो जाती है ना।
हाँ हाँ हाँ, सत्तर क्विंटल।
अरे मतलब दस कट्टे में सत्तर क्विंटल, यानी कि सात हजार किलो।
हाँ, तो अनुमंडल से लेकर के या ब्लॉक तक तहलका मच गया।
वाह। हम्म हम्म हम्म।
तो इसके नाम से आया था प्राइज। तो प्राइज आया तो एक है हमारे बगल में, ए, क्या तो उनका नाम है।
अच्छा। हम्म हम्म
अब वो प्राइज लेने के लिए अब वो बड़ा है तो कैसे जानते हैं कि बड़ा आदमी बड़ा ही है, जब छोटा आदमी पहुंचने की कोशिश करता है तो थोड़ा बड़े को जलन हो जाता है कि हमारे बराबरी में कैसे आ गया।
हम्म हम्म हम्म
तो अब वो लगे साहब को घूस खिलाने, काहे के लिए?
<laughs> अच्छा। हाँ, ले लें, हाँ।
उसका प्राइजवा हम ले लें, नाम हमको होगा।
मतलब बिहार में सब ठेला ठेली चलता है।
ठेला ठेला ठीक चलता है।
हाँ।
अब वो लगे साहब को पैसा खिलाने, ये करने वो करने की प्राइजवा हमको मिल जाए।
हम्म।
तो लड़का से आदमी बोला कि साहब बोले कि देखो ऐसे ऐसे हो रहा है, तो लड़का हमारा बोला कि हमको प्राइज नहीं चाहिए, उनको दे दीजिए।
हम्म। हमको आमदनी चाहिए।
<laughs> हमको प्राइज नहीं चाहिए, मछली बेचे हम, हमारा है, अगर प्राइजे हमको दे दीजिए तो क्या करेंगे, ले जाके अलमारी पर सूट केस में रख दे, सौ पीस में रख देंगे, तो उनको दे दीजिए, हम घूस नहीं खिलाएंगे।
हाँ सही बात है। बिल्कुल। हम्म। सही बात है। सही बात है। चलिए, मछली पालन में बहुत आगे आप जा रहे हैं और वही मैं बोल रहा था कि bakri palan में भी सर आगे जाना है तो इसमें भी विधिवत ट्रेनिंग की जरूरत पड़ेगी।
हाँ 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 हाँ।
और जब Sudhir sir जैसे आ, इंसान आपके पास चल के आए हैं तो आपको बता दूं कि Sudhir sir की भी बहुत अच्छी ट्रेनिंग चलती है।
लड़का सब हमको मालूम है, पटना वीडियो वीडियो देखते हैं ना, तो पटना में हो रहा है, तो आपके हमको ऐसा समय नहीं मिल रहा है कि मतलब कि लड़का को हम भेजेंगे ट्रेनिंग के लिए, तो तो ऑनलाइन तो वीडियो देख करके करवे करते हैं, जो कुछ जरूरत पड़ता है ना तुरंत मोबाइल निकालते हैं, सर्च करते हैं क्या इसमें हुआ है, क्या आता है।
जी। हम्म। जी, ऑनलाइन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा। जी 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 जी। नहीं तो जो अब इसमें देखिए, मैं अभी कैसे इन्होंने बताया कि भाई वीडियो देख के ट्रेनिंग, वीडियो देख के ट्रेनिंग नहीं, आप जानकारी ले सकते हैं, लेकिन जब पेड कोर्सेज होता है किसी भी टीचर का, किसी भी प्रोफेसर का, किसी भी विद्यालय में, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो आप पेड कोर्सेज में जानने को मौका मिलता है।
हाँ, जानकारी ले सकते। हाँ। हाँ।
तो आ, मेरे ख्याल से आ, लाखों करोड़ों का अब कह सकता हूं कि आपका इन्वेस्टमेंट है।
अब वो देख, अब देखिए एरिएटर फिट है, एरिएटर फिट है, अगर ज़रा सा ऑक्सीजन का कमी हुआ दस मिनट चलाएंगे, ओनली दस मिनट ऑक्सीजन के लिए।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा, ऑक्सीजन के लिए। अच्छा।
ऑक्सीजन में दस मिनट में ऑक्सीजन भर देगा पूरे फार्म में।
हम्म।
आ एक ही मोटर से दोनों तरफ चलता है, ये आंध्र प्रदेश से मंगाए थे, एक मोटर है वहाँ से, देखिए वहाँ से दो, एक ही साथ में दोनों में चलेगा, दोनों में ऑक्सीजन भर देगा दोनों में।
बहुत शानदार। हम्म। शानदार। जी। चलिए, बहुत अच्छा लगा मिलके। दोस्तों, जब इनकी थोड़ी सी और ये पुराने और अनुभवी होते हैं, क्योंकि bakri palan तो अभी इनका सर का नया नया है।
हाँ, तीन तीन महीना हुआ है सर, तीन महीना, अभी तैंतीस है।
<laughs> जी, तीन महीना हुआ है। और संख्या कितना बताया सर अभी? और आगे का लंबा प्लान है
लम, बहुत लंबा प्लान है हमारा
जी, लेकिन लंबा प्लान जो है विधिवत आप कहीं से प्रशिक्षण लेके उसको फॉलो करें।
हाँ। हाँ, अब इसीलिए जो लंबा प्लान है कि खोलते नहीं हैं हम किसी के सामने, सिर्फ मन में रखते हैं कि हम वहाँ तक पहुँचते हैं कि नहीं पहुँचते हैं, ये हमको देखना है।
जी। हम्म हम्म। जी सर, सऊदी से आप बैठे बैठे यहाँ तक पहुंच गए, सारा बनवा दिया, निश्चित पहुंचेंगे।
<laughs>
आदमी का जो है ना मन के हारे हार है जी, मन के जीते जीत।
देख लीजिए, सीन ले लीजिए। <laughs> हाँ हाँ,
तो इसलिए चलिए होगा। और बहुत प्रसन्न है, खुशमिजाज आदमी है, मजा आ जाता है ऐसे लोगों से मिलके।
सौ से ऊपर भैया हमको रखने का यहाँ टारगेट है, इसलिए कि अगर हम बकरी खाली रखें दिन भर जंगल में और रात भर अगर हमको फार्म में बकरी रखना है तो पाँच सौ बकरी रहेगा।
जी। हम्म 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 हम्म।
पाँच सौ बकरी का हमारा फार्म है। और किसी बकरी को बांधना नहीं है, देख रहे हैं हॉल ना, गेट वहाँ खुलेगा, यहाँ खुलेगा, बकरी आएगा सड़ा सड़ा, इधर आएगा, लूटेगा, पाटेगा, खाएगा, जिसको हाथ लगा।
जी जी। हम्म, हम्म। सही बात है, आपने निवेश कर दिया है, अब धीरे धीरे उस पर इम्प्लीमेंटेशन कीजिए।
<laughs> हाँ,
चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों इस तरह की जो है स्टोरीज हमेशा biharstory पे आती रहती है।
पानी तक नहीं, पानी भी इधर पी करके जा रही है।
हम्म। अच्छा जी, मतलब जीरो कॉस्ट पे आप bakri palan एकदम लेकर के आ गए हैं।
हमारे पास तो सब सिस्टम है, दाना पानी खाना सब। हाँ हाँ, अब बहुत लंबा प्लानिंग है, अब देखिए हम पहुंचते हैं कि नहीं वहाँ तक, शौक है हमारे पास।
चलिए सर की एक्साइटनेस देख के जो है हम लोग भी एक्साइटमेंट में आ गए हैं। और चलिए मिलते रहेंगे फिर बहुत जल्द किसी नई स्टोरी के साथ, किसी नए किसान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
रोड।